Hello friends, welcome back to my channel. Friends, आज हम one by one rib stitch में फंदों को बंद करना सीखेंगे। एक सीधे एक उल्टे फंदे को हम बंद करना सीखेंगे। फ्रेंड्स, बिल्कुल अलग तरीके से हम फंदों को बंद करेंगे। देखिए फ्रेंड्स, पहला हमारा सीधा फंदा है, इसको हमने सीधा बुन लेना है। आगे का फंदा हमारा उल्टा है तो हमने पहले फंदे को बढ़ाना है। धागे को अपनी तरफ लाएंगे और सिलाई पे धागे को ऐसे लपेटेंगे। इससे क्या एक फंदा यहाँ पे हमारा बढ़ जाएगा और आगे का एक फंदा हम उल्टा बुन लेंगे। उसके बाद पीछे वाले फंदे को उठाएंगे और आगे वाले फंदे के ऊपर से ऐसे पास कर देंगे। उसके बाद पीछे वाले फंदे को भी हम इसके ऊपर से ऐसे पास कर देंगे। तो यहाँ पे हमने दो फंदों को पास कर दिया है। अब धागा अपनी तरफ ही रहेगा क्योंकि आगे का सीधा फंदा है। इसको जब हम सीधा बुनेंगे तो एक फंदा यहाँ पे हमारा बढ़ जाएगा। उसके बाद इस फंदे को हम ऐसे उठाएंगे और आगे वाले फंदे के ऊपर से ऐसे पास कर देंगे। फिर ये पीछे वाला फंदा है, इसको भी हम ऐसे उठाएंगे और आगे वाले फंदे के ऊपर से ऐसे पास कर देंगे। अब आगे हमारा उल्टा फंदा है तो हमने क्या करना है, धागे को अपनी तरफ लाएंगे, सिलाई पे धागे को ऐसे लपेटेंगे और अपनी तरफ को ले आएंगे और आगे का एक फंदा हम उल्टा बुन लेंगे। उसके बाद पहले इस फंदे को उठाएंगे और आगे वाले फंदे के ऊपर से ऐसे पास कर देंगे। उसके बाद दूसरे वाले फंदे को भी ऐसे उठाएंगे और आगे वाले फंदे के ऊपर से ऐसे पास कर देंगे। अब धागा अपनी तरफ ही रहेगा, आगे सीधा फंदा है तो इसको हम ऐसे सीधा बुन लेंगे। इससे क्या है, बीच में एक फंदा हमारा बढ़ गया है। उसके बाद ये फंदे को ऐसे उठाएंगे और आगे वाले फंदे के ऊपर से ऐसे पास कर देंगे। फिर पीछे वाले फंदे को भी ऐसे उठाएंगे और आगे वाले फंदे के ऊपर से ऐसे पास कर देंगे। अब आगे उल्टा फंदा है, हमने फंदा बढ़ाना है तो धागे को अपनी तरफ लाएंगे और सिलाई पे ऐसे लपेट लेंगे। फिर आगे का फंदा हम उल्टा बुन लेंगे। अब ये दो फंदे हो गए हमारे पीछे। इन दोनों फंदों को हमने एक एक करके आगे वाले फंदे के ऊपर से ऐसे पास करना है। एक फंदा हमने पास कर दिया है। अब पीछे वाले फंदे को भी ऐसे उठाएंगे और आगे वाले फंदे के ऊपर से ऐसे पास कर देंगे। धागा अपनी तरफ ही रहेगा क्योंकि आगे सीधा फंदा है, इसको हम ऐसे बुनेंगे सीधा। इससे क्या है, बीच में एक फंदा हमारा बढ़ जाएगा। अब ये दो फंदे हैं, दोनों फंदों को हमने एक एक करके आगे वाले फंदे के ऊपर से ऐसे पास करना है। अब आगे उल्टा फंदा है तो धागे को अपनी तरफ लाएंगे और सिलाई पे ऐसे लपेटेंगे और अपनी तरफ को ले आएंगे। फिर आगे का एक फंदा हम उल्टा बुन लेंगे। अब ये तीन फंदे हो गए। फ्रेंड्स, आगे वाले फंदे के ऊपर से हमने दोनों फंदों को पास करना है। पहले हम इस फंदे को उठाएंगे और आगे वाले फंदे के ऊपर से इसे पास कर देंगे। फिर दूसरे वाले फंदे को भी ऐसे उठाएंगे और आगे वाले फंदे के ऊपर से ऐसे पास कर देंगे। धागा अपनी तरफ ही रहेगा क्योंकि आगे सीधा फंदा है। सीधे फंदे को जब हम ऐसे सीधा बुनेंगे तो एक फंदा हमारा यहाँ पे बीच में बढ़ जाएगा। फिर इस फंदे को उठाएंगे और आगे वाले फंदे के ऊपर से ऐसे पास कर देंगे। फिर से इस फंदे को ऐसे उठाएंगे और आगे वाले फंदे के ऊपर से ऐसे पास कर देंगे। अब आगे उल्टा फंदा है, हमने फंदा बढ़ाना है तो धागे को अपनी तरफ लाएंगे, सिलाई पे ऐसे लपेटेंगे और अपनी तरफ को ले आएंगे और एक फंदा हम उल्टा बुन लेंगे। अब ये तीन फंदे हो गए। आगे वाले फंदे के ऊपर से हमने दोनों फंदों को पास करना है एक एक करके। पहले हम इस फंदे को उठाएंगे और आगे वाले फंदे के ऊपर से ऐसे पास कर देंगे। फिर पीछे वाले फंदे को भी ऐसे उठाएंगे और आगे वाले फंदे के ऊपर से ऐसे पास कर देंगे। अब आगे सीधा फंदा है, आगे का सीधा फंदा हमने ऐसे सीधा बुन लेना है। अब बीच में एक फंदा हमारा बढ़ गया है, इस फंदे को ऐसे उठाएंगे और आगे वाले फंदे के ऊपर से ऐसे पास कर देंगे। पीछे वाले फंदे को भी ऐसे उठाएंगे और आगे वाले फंदे के ऊपर से ऐसे पास कर देंगे। फ्रेंड्स, आगे उल्टा फंदा है, हमने फंदे को बढ़ाना है, लेकिन सबसे पहले धागे को अपनी तरफ लाएंगे, सिलाई पे ऐसे लपेटेंगे और फिर से अपनी तरफ को ले आएंगे और एक फंदा हम उल्टा बुन लेंगे। अब ये तीन फंदे हो गए। तीन में से पीछे वाले दो फंदे हमने आगे वाले फंदे के ऊपर से पास करना है एक एक करके। पहले हम इस फंदे को उठाएंगे और आगे वाले फंदे के ऊपर से ऐसे पास कर देंगे। फिर पीछे वाले फंदों को भी हमने ऐसे उठाना है और आगे वाले फंदे के ऊपर से ऐसे पास कर देंगे। अब धागा अपनी तरफ ही रहेगा क्योंकि आगे सीधा फंदा है। जब हम सीधा फंदा बुनेंगे तो एक फंदा हमारा यहाँ बीच में बढ़ जाएगा। उसके बाद इस फंदे को ऐसे उठाएंगे और आगे वाले फंदे के ऊपर से ऐसे पास कर देंगे। ऐसे सिलाई में डालेंगे पीछे वाले फंदे को, इस धागे को खींच के रखेंगे तो पास करने में हमें इजी हो जाएगा। अब आगे उल्टा फंदा है तो हमने क्या करना है, धागे को अपनी तरफ लाएंगे और सिलाई पे ऐसे लपेट के अपनी तरफ को ले आएंगे और एक फंदा हम उल्टा बुन लेंगे। उसके बाद पीछे वाले फंदे को उठाएंगे, आगे वाले फंदे के ऊपर से ऐसे पास कर देंगे। फिर दूसरे वाले फंदे को भी ऐसे उठाएंगे और आगे वाले फंदे के ऊपर से ऐसे पास कर देंगे। धागा अपनी तरफ ही रहेगा क्योंकि आगे सीधा फंदा है, इसको हम सीधा बुन लेंगे। जो पहला फंदा है इसको ऐसे उठाएंगे और आगे वाले फंदे के ऊपर से ऐसे पास कर देंगे। फिर पीछे ये दूसरा फंदा है, इसको भी ऐसे उठाएंगे और आगे वाले फंदे के ऊपर से ऐसे पास कर देंगे। तो फ्रेंड्स, इस तरह से हमने सभी फंदों को बंद करते जाना है। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे मैंने सभी फंदों को बंद कर दिया है। फ्रेंड्स, यहाँ पे मैंने अलग तरीके से फंदों को बंद किया है। आप देख सकते हैं कितना क्लीन बन के आता है, बहुत ही सुंदर लगता है फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स, एक बार ट्राई ज़रूर करिएगा। यदि आपको मेरा वीडियो पसंद आता तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर करें। मिलती हूँ अगली वीडियो में। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।